वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Preparation पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, आज के वीडियो में हम ज्योग्राफी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक देखने वाले हैं जिसका नाम है भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट। भारत में ये हॉटस्पॉट बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, कितने जैव विविधता हॉटस्पॉट हैं, इनकी संख्या ल-, अ, सीधे तौर पर एग्जाम में, अ, पूछी गई है, वनडे एग्जाम में सीधे संख्या पूछी है, या फिर आपसे प्रश्न आयोग पूछता है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक जैव विविधता हॉटस्पॉट नहीं है भारत का, तो ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं और इससे संबंधित तथ्यों को आज हम कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट वीडियो है, पूरा वीडियो ध्यान से देखें, सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दें। चलिए शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक की, भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट। तो जैव विविधता हॉटस्पॉट होते क्या हैं? ये ऐसे क्षेत्र कहलाते हैं जहाँ पर स्थानिक प्रजातियों की असाधारण सांद्रता निवास करती हो और साथ ही साथ ये जो स्थान है यहाँ पर असाधारण नुकसान से भी ये प्रजातियाँ गुजर रही हों। अब नुकसान का कारण जलवायु परिवर्तन भी हो सकता है और भी कारण हो सकते हैं। इसके अलावा ये जो, अ, हॉटस्पॉट कहलाते हैं यहाँ पर उच्च प्रजाति समृद्धि होती है और उच्च स्तर की स्थानिकता वाले ये क्षेत्र होते हैं। जैव विविधता हॉटस्पॉट की जो अवधारणा है ये सबसे पहले 1988 में नॉर्मन मायर्स के द्वारा दी गई थी और इन्होंने पता लगाया था कि उष्णकटिबंधीय जंगल जो हैं ये अपने पौधों की प्रजातियों के साथ-साथ निवास स्थान में भी कमी करते जा रहे हैं। मतलब इनका जो निवास स्थान है उसमें भी कमी हो रही है, उस क्षेत्रफल में भी कमी हो रही है, साथ ही साथ जो पौधों की बहुत सारी विविधता पाई जाती थी, प्रजातियां अलग-अलग पाई जाती थी, तो कहीं ना कहीं कोई ना कोई प्रजाति भी विलुप्त होती जा रही है। तो ये ऐसा इन्होंने पता लगाया था। IUCN रेड डाटा बुक जो है तैयार करता है, ये प्रश्न सीधे तौर पर रेलवे वगैरह ने पूछा है। रेड डाटा बुक कौन तैयार करता है? तो एक संगठन है आईयूसीएन, इसके द्वारा तैयार किया जाता है। दुनिया भर के 36 क्षेत्र ऐसे हैं जो जैव विविधता हॉटस्पॉट के रूप में योग्य हैं। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ से आपको मिलता है। ये हॉटस्पॉट पृथ्वी की कुल भूमि सतह का केवल 2.3% प्रतिनिधित्व करते हैं। फिर भी दुनिया की 50% से अधिक पौधों की प्रजातियां और सभी स्थलीय कशेरुकी प्रजातियों में से 42% इन क्षेत्रों के लिए स्थानिक है। इसके अलावा भारत अपनी समृद्ध जैव विविधता के लिए जाना जाता है और इसका 23.39% भौगोलिक क्षेत्र जंगलों और पेड़ों से ढका हुआ है। तो भारत में भी कई सारे जैव विविधता हॉटस्पॉट हैं। जैव विविधता शब्द का पहली बार प्रयोग 1916 में एक अमेरिकी वनस्पति शास्त्री आर्थर हैरिस के द्वारा किया गया था। ये जो शब्द है जैव विविधता 1985 में बाल्टर जी रोशेन, ये प्रश्न पूछा जा चुका है, बाल्टर जी रोशेन के द्वारा गढ़ा गया था। आमतौर पर जैव विविधता को तीन मूलभूत श्रेणियों में विभाजित किया जाता है, अनुवांशिक विविधता, प्रजाति विविधता और पारिस्थितिक तंत्र विविध-, विविधता। तो ये जैव विविधता की तीन श्रेणियां हो गई। आइए अब जानते हैं कि भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट कितने हैं और कहाँ-कहाँ पर हैं।
तो भारत में अगर संख्या पूछी जाए तो चार याद रखिएगा, चार जैव विविधता हॉटस्पॉट हैं, ये कौन कौन से हैं? तो सबसे पहले तो हिमालय। हिमालय में बहुत ही विस्तृत प्रजातियां पाई जाती हैं पेड़ पौधों की। इसमें संपूर्ण भारतीय हिमालयी क्षेत्र आएगा जो पाकिस्तान, तिब्बत, नेपाल, भूटान, चीन और म्यांमार में पड़ता है। इसके अलावा इंडो बर्मा क्षेत्र, इसमें असम और अंडमान द्वीप समूह शामिल है और Myanmar, Thailand, Vietnam, Laos, Cambodia, दक्षिण चीन को छोड़कर संपूर्ण उत्तर पूर्वी भारत इसमें शामिल हो जाता है। तो जो नॉर्थ ईस्ट वाला क्षेत्र है वो सब इंडो बर्मा क्षेत्र में आएगा। इसके बाद पश्चिमी घाट और श्रीलंका, इसमें संपूर्ण पश्चिमी घाट आ जाएगा और श्रीलंका शामिल हो जाएगा। सुंदरबन, सुंदरबन इसमें निकोबार द्वीप समूह और Indonesia, Malaysia, Singapore, Brunei, Philippines ये सब शामिल होते हैं। ठीक है, पश्चिम बंगाल का क्षेत्र जो है यहीं पर इसी में आ जाता है। पूर्वी हिमालय जो मूल रूप से भारत बर्मा जैव विविधता हॉटस्पॉट का हिस्सा था और इसमें भूटान, उत्तर पूर्वी भारत और दक्षिण, मध्य और पूर्वी नेपाल शामिल थे। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे स्पेसिफिक पूर्वी हिमालय भी पूछ सकते हैं, याद रखिए पूर्वी हिमालय है, पश्चिमी घाट है, इंडो बर्मा क्षेत्र और सुंदरबन, चार भारत में जैव विविधता हॉटस्पॉट है। 2004 में एक हॉटस्पॉट पुनर्मूल्यांकन ने इस क्षेत्र को दो हॉटस्पॉट के हिस्से के रूप में वर्गीकृत किया, इंडो बर्मा और नव प्रतिष्ठित हिमालय। ठीक है, इसके बाद हम अगला जो टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है भारत की चिड़ियाघर। भारत के हम चिड़ियाघरों की सूची देखेंगे, भारत में कौन कौन से चिड़ियाघर हैं और कहाँ कहाँ पर। ये टॉपिक भी इंपॉर्टेंट है, इंडिविजुअल इससे सीधे तौर पर प्रश्न बनते हैं। तो भारत में सबसे पुराना अगर चिड़ियाघर आपसे पूछा जाए तो वो है अरिग्नार अन्ना जूलॉजिकल पार्क, जो कि चेन्नई में है और ये चिड़ियाघर और पार्क 1855 में खोला गया था, बहुत पुराना है। भारतीय केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण सी जेड ए भारत के सभी चिड़ियाघरों का शासी प्राधिकरण है और world association of zoos and aquarium का एक सहयोगी सदस्य भी है। तो ये याद रखिएगा कि भारत में कौन प्राधिकरण है, शासी प्राधिकरण कौन सा, कौन है, भारतीय केंद्रीय चिड़ियाघर प्राधिकरण। अगले तथ्य है श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान आंध्र प्रदेश के तिरुपति में शेषाचलम पहाड़ियों की तलहटी पर स्थित है और क्षेत्रफल की दृष्टि से यह एशिया का सबसे बड़ा प्राणी उद्यान है। ठीक है, तो इसको याद रखिए, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से एशिया का सबसे बड़ा प्राणी उद्यान पूछा जाए तो आंध्र प्रदेश के तिरुपति में शेषाचलम पहाड़ियों की तलहटी में है श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान। इसके बाद और चिड़ियाघर है मार्बल पैलेस जू, ये कोलकाता में है। कोलकाता कहाँ आता है? पश्चिम बंगाल में। तो आपसे राज्य भी पूछा जा सकता है एग्जाम में और शहर भी पूछा जा सकता है, तो दोनों को याद करिए, दोनों को याद करना है कुल मिलाकर। मैसूर चिड़ियाघर मैसूर में ही है, कर्नाटक में। महाराज बाग चिड़ियाघर नागपुर में है, महाराष्ट्र के। अधिकांश चिड़ियाघर आपको मिलेंगे उन्हीं शहरों के नाम पर, तो शहर तो आपको पता ही रहेगा कि किस राज्य में है, कुछ अलग है उनको याद करना रहेगा। जैसे महाराज बाग चिड़ियाघर है नागपुर का है, सयाजी बाग चिड़ियाघर है बड़ौदरा में है गुजरात के, नंदनवन चिड़ियाघर है रायपुर में है छत्तीसगढ़ के। इसके बाद है त्रिशूर चिड़ियाघर, ये त्रिशूर में है और ये केरल में पड़ता है। अलीपुर प्राणी उद्यान कोलकाता में है पश्चिम बंगाल के।
इसके बाद अगला है अमेठी प्राणी उद्यान, बेलूर में है, तमिलनाडु के। गौरेवाड़ा चिड़ियाघर ये नागपुर में है, महाराष्ट्र के। गो, गोपालपुर चिड़ियाघर ये नागपुर में है, महाराष्ट्र के। ठीक है, इसके बाद गोपालपुर, गोपालपुर में ही है, हिमाचल प्रदेश में, ये महाराष्ट्र में ये वाला है गोरेवाड़ा। गोपालपुर याद रखिएगा, अभी बताने में मिस्टेक हो गई, गोपालपुर में है, गोपालपुर हिमाचल प्रदेश में है और गोरेवाड़ा महाराष्ट्र में है। गुलाब बाग और चिड़ियाघर ये कहाँ पर है? ये उदयपुर में है, राजस्थान के। इसके बाद है डियर पार्क, जिसे मिनी जू संबलपुर कहते हैं, संबलपुर का मिनी जू है और ये उड़ीसा में आता है। हिसार डियर पार्क, ये डियर पार्क है, हिसार में ही है, हिसार कहाँ है? हरियाणा में है। इंदिरा गांधी पार्क प्रश्न यहाँ से बन चुका है, राउरकेला में है, उड़ीसा के। इंदिरा गांधी प्राणी उद्यान, ये भी प्रश्न पूछा जा चुका है, विशाखापट्टनम में है, आंध्र प्रदेश के। और इंदौर चिड़ियाघर इंदौर में ही है, इंदौर सबसे स्वच्छ शहर भी है भारत का, मध्य प्रदेश में आता है। जयपुर चिड़ियाघर ये जयपुर में ही है और जयपुर कहाँ पर है? पिंक सिटी है इंडिया की और ये राजस्थान में है। इसके बाद जवाहर नेहरू जैविक उद्यान, ये बोकारो स्टील सिटी झारखंड में आता है। जीजा माता उद्यान ये कहाँ पर है? मुंबई में है। मुंबई कहाँ है? महाराष्ट्र में है। इसके बाद अगला है काकतीय प्राणी उद्यान, वारंगल में है, वारंगल तेलंगाना में आता है। कमला नेहरू प्राणी उद्यान प्रश्न यहाँ से बन चुका है और ये कंकारिया में है, कांकरिया में है, कांकरिया अहमदाबाद में आता है, गुजरात के। कुरुक्षेत्र चिड़ियाघर कुरुक्षेत्र हरियाणा में है। नवाब वाजिद अली शाह प्राणी उद्यान लखनऊ में है, उत्तर प्रदेश का, तो याद रखिएगा, ये तो इम्पोर्टेंट है। इसके बाद मद्रास क्रोकोडाइल बैंक ट्रस्ट ये कहाँ है? चेन्नई में है, तमिलनाडु के। अगला है मैत्री बाग, ये कहाँ पर है? ये भिलाई में है। भिलाई कहाँ है? छत्तीसगढ़ में है। मांडा चिड़ियाघर ये जम्मू सिटी में है, जम्मू कश्मीर के। नागालैंड प्राणी उद्यान ये कहाँ पर है? नागालैंड में ही है, नागा, नागालैंड में रंगा पहाड़ पर। नंदन कानन प्रश्न बहुत एग्जाम में पूछा गया है, भुवनेश्वर में है, उड़ीसा के। राष्ट्रीय प्राणी उद्यान ये भी प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, कहाँ है? दिल्ली में है। नेहरू प्राणी उद्यान हैदराबाद में है, तेलंगाना के। Padmaja Naidu Himalayan zoological park बहुत इंपॉर्टेंट है, दार्जिलिंग में है, पश्चिम बंगाल के। इसके बाद अगला है परासिनी, परासिनी का दाबू स्नैक पार्क, ये स्नैक पार्क है एक और ये कन्नूर में आता है, केरल के। स्नैक यानी सांपों के लिए ये पार्क बनाया होगा। इसके बाद अगला है मोर और चिंकारा प्रजनन केंद्र झाबुआ, ये रेवरी हरियाणा में आता है। इसके बाद अगला है पिपिकुला जैविक पार्क, ये कहाँ पर है? मैंगलोर में है, मैंगलोर कर्नाटक। तीतर प्रजनन केंद्र वीरबाला पंचकुला हरियाणा में है। पंचकुला में तीतर प्रजनन केंद्र मोरनी भी है और बेरवाला भी है, दोनों है, ठीक है, हरियाणा के पंचकुला में। अगला है Pandit GB Pant high altitude चिड़ियाघर, ये नैनीताल में है, उत्तराखंड के। इसके बाद है राजीव गांधी प्राणी उद्यान, ये इंपॉर्टेंट है, पुणे में है, महाराष्ट्र के। भगवान बिरसा जैविक उद्यान ये रांची में है, झारखंड के। रोहतक चिड़ियाघर रोहतक में ही है, रोहतक कहाँ है? हरियाणा में। सक्करबाग प्राणी उद्यान ये जूनागढ़ में है। जूनागढ़ कहाँ पर है? जूनागढ़ विरासत, काफ़ी अपनी हिस्ट्री में पढ़ा होगा इसको, गुजरात में है ये। इसके बाद संजय गांधी जैविक उद्यान पटना में है, पटना में, और ये बिहार में आती है। सरथाना चिड़ियाघर सूरत में है, गुजरात के। इसके बाद अगला है प्रद्युमन प्राणी उद्यान, ये राजकोट में आता है, गुजरात के।
सारनाथ हिरन उद्यान वाराणसी में, उत्तर प्रदेश के। इसके बाद सिपाही झोला वन्यजीव अभ्यारण्य सिपाही जला में है और ये त्रिपुरा में आता है। श्री वेंकटेश्वर प्राणी उद्यान तिरुपति आंध्र प्रदेश में है। टाटा स्टील जूलॉजिकल पार्क ये जमशेदपुर में है और जमशेदपुर कहाँ है? झारखंड में। इसके बाद अगला है गिद्ध संरक्षण एवं प्रजनन केंद्र पिंजौर का, ये पिंजौरा में ही है और ये हरियाणा में आता है। तिरुवनंतपुरम अगर पूछा जाए त्रिवेंद्रम में है केरल के। इटावा सफारी पार्क बहुत ये चर्चा में रहा है, इटावा में है उत्तर प्रदेश के। इसके बाद कानपुर प्राणी उद्यान, ठीक है, तो ये कानपुर में ही है उत्तर प्रदेश के। इसके बाद कानन पिंडारी प्राणी उद्यान, ये बिलासपुर में है छत्तीसगढ़ के। सिद्धार्थ उद्यान और चिड़ियाघर ये औरंगाबाद में है, औरंगाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में। इसके बाद मध्य प्रदेश का एक और ग्वालियर चिड़ियाघर ग्वालियर में है मध्य प्रदेश के। एक है अरिंगनार अन्ना जूलॉजिकल पार्क बंडालूर चिड़ियाघर, ये चेन्नई में है तमिलनाडु के। इसके बाद असम राज्य चिड़ियाघर सह वानस्पतिक उद्यान है, ये गुवाहाटी में है। गुवाहाटी कहाँ है? असम में। बनेरघट्टा राष्ट्रीय उद्यान बेंगलोर में है, बेंगलोर कहाँ है? कर्नाटक में। बिरसा हिरण पार्क, बिरसा मृग विहार भी इसको कहा जाता है, कहाँ पर है? रांची में है। और रांची कहाँ है? झारखंड में। इसके बाद है बोंडला वन्यजीव अभ्यारण्य, ये कहाँ पर है? पोंडा में है और ये गोवा में आता है। काला हिरण प्रजनन केंद्र पिपली मिनी चिड़ियाघर कुरुक्षेत्र, ये सब हरियाणा में आते हैं पिपली में। छतबीर चिड़ियाघर महेंद्र चौधरी प्राणी उद्यान भी कहते हैं, ये पंजाब के जीरकपुर में है। Chennai snake park trust Chennai में ही है, चेन्नई कहाँ आता है? तमिलनाडु में। चिंकारा प्रजनन केंद्र कैरू भिवानी, ये कहाँ पड़ता है? हरियाणा के बहल में। मगरमच्छ प्रजनन केंद्र कुरुक्षेत्र हरियाणा में हो जाएगा। और एक मुटा में है मगरमच्छ प्रजनन केंद्र जो कि रांची में है, रांची कहाँ है? झारखंड में। इसके बाद एक मगरमच्छ पुनर्वास और अनुसंधान केंद्र भी है, ये कहाँ पर है? केरल में है, त्रिवेंद्रम में, इसको याद रखिएगा। शहीद अशफाक उल्ला खां वनस्पति उद्यान गोरखपुर में है, उत्तर प्रदेश में। तो उत्तर प्रदेश के आपने कानपुर का देखा, गोरखपुर का देखा, ठीक है, तो दो तीन है, इटावा वाला भी है, तो इसको याद रखिएगा। तो यहाँ पर हमने भारत के प्रमुख चिड़ियाघर देखे और साथ ही साथ हमने जैव विविधता हॉटस्पॉट देखी। इनको इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इनको याद रखिएगा। वीडियो को एक से एक से दो बार आप देखेंगे तो आपको चीज़ें याद हो जाएंगी। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। चैनल के साथ जुड़े रहें, वीडियो को लाइक जरूर कर लें, चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। इसके अलावा study For Civil Services के पेड बैचेस से जुड़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कीजिए, कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं, कॉल करके जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा हमारा UppSc 2024 prelims के लिए क्रैश कोर्स स्टार्ट हो चुका है। अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो मात्र 844 पेज का स्टडी मटेरियल है जो कि आप study For Civil Services application से ले सकते हैं। एप्लीकेशन पर 20% का डिस्काउंट भी मिल रहा है अभी, जिसमें आप gyan sir coupon code apply करेंगे तो आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इसका लाभ आप अभी ले सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दी गई डिटेल को फॉलो कीजिए। Thank you for watching this video, thank you so much.